सब्सक्राइब कीजिए Study 4 Win चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो से अपडेट रहने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study 4 Win में। आज हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर जो आप लोग सहायक अध्यापक भर्ती लिखित परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए कुछ एक दिशा निर्देश आया है जो आप सभी लोगों की जानकारी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो सोचा ये जो न्यूज़ है वो आप तक पहुँचा दूँ। यहाँ पर देखिए हेडिंग क्या है, मूल प्रमाण पत्र के साथ ही दे सकेंगे शिक्षक भर्ती परीक्षा। जी हाँ, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, चलिए गौर करते हैं आखिर खबर क्या है। यहाँ पर यह है कि प्रदेश में जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ पदों के लिए बारह मार्च को आयोजित होने जा रही सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा है, उसमें भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को हर हाल में मूल प्रमाण पत्र दिखाना होगा। बिना मूल प्रमाण पत्र के वे परीक्षा में भाग नहीं ले सकेंगे। इस नियम के बाद उन अभ्यर्थियों में उपापोह की स्थिति बनी हुई है जिन्होंने बारह हज़ार चार सौ साठ पदों के लिए काउंसलिंग करा ली है और उनके मूल प्रमाण पत्र विभाग के पास जमा है। जिला विद्यालय निरीक्षक ने अठारह केंद्रों की सूची भेज दी है और दस हज़ार अभ्यर्थी हैं। यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि आखिर परीक्षार्थियों को अपने साथ क्या ले जाना है। देखिए, परीक्षार्थियों को यहाँ पर क्या ले जाना है, परीक्षार्थियों को जितना भी आपको ले जाना है, वेबसाइट से जो भी आप डाउनलोड करा रहे हैं प्रवेश पत्र, वो आपको यहाँ पर ले जाने हैं। प्रवेश पत्र के बाद आपको क्या ले जाना है, आधार कार्ड की मूल प्रति, यानी कि जो आपका आधार कार्ड है उसकी मूल प्रति आपको ले जानी है। आप यहाँ पर इसको जूम करके देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ क्या है। देखिए यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको चाहिए हैं। यहाँ पर है आपको वेबसाइट से डाउनलोड प्रवेश पत्र ले जाना है, आधार कार्ड की मूल प्रति ले जानी है, परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रशिक्षण योग्यता, जो आपने प्रशिक्षण योग्यता यानी कि जो बीटीसी आपने कर रखा है, डीएलएड जो कर रखा है, उसकी जो आपके पास मार्कशीट होगी फाइनल की, वो आपको ले जानी है। उसके साथ साथ और यहाँ पर देखने वाली चीज़ है, उसका आपको क्या प्रमाण पत्र ले जाना है, अंक पत्र ले जाना है, जो अंतिम सेमेस्टर आपका है उसका आपको अंक पत्र ले जाना है, उसकी मूल प्रति ले जानी है, कोई फोटोकॉपी काम नहीं करेगी आपकी। और जो आपने यूपी टेट दिया हुआ है या अगर आपने सी टेट के थ्रू अप्लाई किया है तो आपको वो ले जाना है। यानी कि आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड, अपनी जो बीटीसी की लास्ट सेमेस्टर की मार्कशीट है वो, आपका जो प्रमाण पत्र है वो ले जाना है, और उसके बाद आपने जो टेट या सी टेट कर रखा है उसका भी आपको ले जाना। और ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको याद रखने हैं कि ओरिजिनल ले जाने हैं, कोई भी फ़ोटोकॉपी मान्य नहीं होगी। आधार कार्ड से लेकर आपका टेट तक का जो भी प्रमाण पत्र आप लेकर जा रहे हैं वो सभी आपके ओरिजिनल लगेंगे, कोई फ़ोटोकॉपी नहीं। समस्या, अब यहाँ पर आगे बात आती है कि समस्या क्या है। चलिए समस्या पर ये देख लेते हैं।
समस्या सिर्फ इतनी यहाँ पर है कि आप ये देख रहे होंगे दो चीज़ें, अड़सठ पाँच सौ, बारह चार सौ साठ, यहीं पर अभी सभी लोग ये फंसे हुए हैं इन्हीं दोनों चीज़ों में। तो क्या है कि जो अड़सठ पाँच सौ में पेपर दे रहे हैं उनमें से कई लोग ऐसे हैं जो बारह चार सौ साठ में सिलेक्ट हैं और उन लोगों के जो कागज़ हैं वो वहाँ पर विभाग के पास जमा है। तो प्रॉब्लम ये आ रही है कि अगर 12 मार्च को जो पेपर होना है उसमें ये जो मूल प्रपत्र हैं वो कैसे प्रस्तुत किए जाएंगे। तो कोई बात नहीं, उसके लिए उपाय भी दिया हुआ है कि आप लोग मूल प्रमाण पत्र जो आपको अगर चाहिए हैं तो उसके लिए देखिए यहाँ पर आते हैं, क्या लिखा हुआ है कि आपको अपने बीएसए के पास जाना है और शपथ पत्र देना है और उसके बाद आप मूल प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं और परीक्षा के समय उसे प्रस्तुत भी कर सकते हैं। इसमें अधिकारियों का क्या कहना है कि अगर आप मूल प्रमाण पत्र लेने जाएंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप जाएंगे जिला विद्यालय निरीक्षक, उन्होंने बताया है कि कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी अभ्यर्थी अगर आता है तो वो प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। आप जाइए, एक शपथ पत्र दीजिए और उसके बाद आप अपने मूल प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं और परीक्षा में आप बैठ सकते हैं। तो बस इस सूचना को आप तक पहुंचाने का मेरा यही एक उद्देश्य था कि जिन लोगों के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, सबमिट हैं आपके, वो प्लीज़ आप, आप लोग अपने टाइम से पहले जाकर अपने डॉक्यूमेंट्स ले आइए, क्योंकि विदाउट डॉक्यूमेंट्स आपको एग्ज़ाम हॉल में एंट्री नहीं दी जाएगी। तो ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर आपके पास फाइनल मार्कशीट्स नहीं है, टेट की मार्कशीट्स नहीं है, तो उसको जल्दी से जल्दी आप अपने पास उपलब्ध कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की आपकी न्यूज़ जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। तो मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में अपने टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।